हाँ भाई नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन करते हैं हम लोग। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, थोड़ा सा अजीब सा लिखा हुआ है ये बस, है ना। आपने फॉर्मूला पढ़ा है ना, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to क्या होता है, A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C and minus C A. ये फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। और आपको इसके बाद एक कंडीशन भी पता है, if A plus B plus C अगर आपका जीरो हो जाए तो A cube plus B cube plus C cube जो होता है वो थ्री ए बी सी के इक्वल होता है। सही है। अब मैं यहां देखना फॉर्मूला लगा रहा हूं, कैसे यूज कर रहा हूं इस फॉर्मूले का। इसके अंदर मैं क्या लिख रहा हूं, ए की पावर वन बाई थ्री का होल क्यूब प्लस बी की पावर वन बाई थ्री का होल क्यूब प्लस सी की पावर वन बाई थ्री का whole cube plus sorry minus three times A की पावर वन बाई थ्री, बी की power one by three and C की power one by three is equal to क्या आएगा, A plus B plus C. हमारा ए क्या है, ए की power one by three plus B की power one by three plus C की पावर वन बाई थ्री। इधर आगे ब्रैकेट में भी कुछ आएगा ऐसा, ठीक है। मुझे एक बात पता है कि ये चीज मेरी जीरो है तो ये सारा मल्टीप्लाई में जीरो हो जाएगा। तो मेरे पास यहां से इसको देखो, A plus B plus C is equal to क्या आ गया, थ्री टाइम्स ए की पावर वन बाई थ्री, बी की power one by three and C की पावर वन बाई थ्री। सही है। मुझे चाहिए किसकी value, A plus B plus C के होल क्यूब की। अगर मैंने दोनों साइड क्यूब किया तो A plus B plus C का होल क्यूब जो आएगा वो क्या आएगा, twenty seven times A B C. तो इसकी क्या वैल्यू आ गई, twenty seven times A B C. कौन सा आंसर हो गया, D. D is your correct answer. Simple सा था क्वेश्चन एकदम, बस इस फॉर्मूले का यूज पता होना चाहिए था, कैसे यूज किया है वो आपके सामने।